Namaskar mitron, Jeevan Jadibuti channel में आप सबका मनपूर्वक स्वागत। मित्रों, आज हम देखेंगे इस video में अत्यंत दिव्य और चमत्कारिक औषधि वनस्पति भारंगी की पहचान और इसके Ayurvedic upay। आप जो सामने वनस्पति देख रहे हैं, जो तीन तीन पत्ते और ये गुच्छों में नीले नीले फूल आप देख रहे हैं, इस औषधि वनस्पति को भारंगी के नाम से जानते हैं। मित्रों, अभी इस वनस्पति को फूल है, फल है, बीज है। इस वनस्पति अब फ्लावर स्टेज में आ गई है यह वनस्पति। और भारंगी के दो प्रकार होते हैं, सफ़ेद भारंगी और नीली भारंगी। सफ़ेद भारंगी की अपेक्षा नीली भारंगी गुणवत्ता में अधिक होती है। मित्रों, आप इस वनस्पति को ठीक से देख ले, इसकी पहचान कर ले, ताकि उपाय करने में सुगमता हो जाए, कोई दिक्कत ना आए, इसलिए पहचान करना जरूरी होता है। तो मित्रों, नीली भारंगी औषधि वनस्पति दमा, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, पुरानी सर्दी, सर दर्द या श्वास रोग के, श्वास रोग कौन सा भी हो, चाहे श्वास की बीमारी कौन सी भी हो, इस औषधि वनस्पति से जलमूल से नष्ट हो जाती है। मित्रों, इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। दमा, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस के लिए आपको इस भारंगी के पत्ते तोड़ना है हरे हरे और इसका रस निकालना है। इसका रस आधा कप सुबह निहार पेट और आधा कप शाम को निहार पेट, आप दोनों भी समय इस औषधि वनस्पति का आधा कप रस ले सकते हैं। पंद्रह बीस दिन में आपका दमा, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस ये पूर्ण दूर हो जाएगा। तथा आपको यदि इसके ताज़े पत्ते ना मिले और आपको इसकी रस की सुविधा उपलब्ध ना हो तो आप क्या करें मित्रों, आप इसके पत्ते तोड़ लीजिए और ये इसकी जड़ें निकाल लीजिए और इन दोनों का समप्रमाण की मात्रा में चूर्ण बना ले लीजिए। और चूर्ण बनाने के बाद एक एक चम्मच चूर्ण सुबह शाम शहद के साथ आप केवल एक माह तक देते हैं तो आपका अस्थमा, दमा, ब्रोंकाइटिस, श्वास रोग, आपके फेफड़ों में का, लंग्स में का, छाती में का कफ, आपके सर में का कफ पूरी तरह पिघल कर निकल जाएगा और दमा, अस्थमा से आपको मुक्ति मिल जाएगी। मित्रों, आयुर्वेद में इसके अत्यंत प्रभावी उपाय बताए हैं, जो उपाय आप, मैं आपको सामने बता रहा हूँ, जो थायराइड में अचूक है। मित्रों, यदि आपको थायराइड है, हाइपोथायराइड है और हाइपोथायराइड की वजह से आपको मोटापा आ गया होगा, आपका वजन बढ़ गया होगा, तो इसके लिए आपको सिर्फ इस भारंगी की जड़ निकालना है और इसका चूर्ण बनाकर इसमें त्रिकटु का चूर्ण डालना है। मतलब त्रिकटु मतलब सोंठ, पीपल और काली काली मिर्च, इन तीनों का समप्रमाण चूर्ण बनाना है और इस भारंगी की जड़ का चूर्ण तीन तीन ग्राम आपको लेना है। सुबह शाम छः छः ग्राम चूर्ण आपको पानी के साथ इस औषधि का लेना है। ऐसा एक केवल एक माह तक करते हैं आप तो आपका थायराइड पूरी तरह नील हो जाता है और दो तीन माह तक निरंतर एक प्रयोग करने से आपको पुनः थायराइड की शिकायत होती नहीं। मित्रों, पुरानी सर्दी हो, वात रोग हो या शरीर का जकड़ना हो, संधियों में दर्द हो, तो इसके लिए आपको सिर्फ ये भारंगी के पत्तों का चूर्ण बनाकर शहद के साथ या गुनगुने पानी के साथ लेना है। बस एक डेढ़ माह तक आप ये प्रयोग करते करते रहे, आपकी पुरानी सर्दी, आपका वात रोग, संधियों का दर्द, जोड़ों में का दर्द, घुटनों में का दर्द, मान पीठ कमर का दर्द जादू जादू की तरह गायब हो जाएगा। आपके सर में दर्द है, पुराना माइग्रेन है आपको, और आपके सर के दर्द के लिए सिर्फ इस भारंगी की जड़ आपको निकालना है और इसके जड़ को पानी में घिसकर अपने ललाट पर या माथे पर लगाना है। तीन चार घंटे के अंदर आपका सर दर्द पूरी तरह दूर हो जाएगा। मित्रों, यदि वीडियो पसंद।